नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में और एक बार फिर से हाजिर हूं आप सभी के बीच में mechanical engineering 6th Semester के subject automobile maintenance service and repair के कंप्लीट सिलेबस के साथ कि आपको इस सब्जेक्ट में कितने chapters पढ़ने हैं और पर चैप्टर आपको कौन-कौन से topics पढ़ने हैं, हर एक चीज़ आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। क्योंकि जब आपको अपना Syllabus पता होता है, आप अपने Syllabus के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं, तो आप अपने सेमेस्टर एग्ज़ाम के लिए बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से। तो हर एक चीज़ को हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो आप सभी बच्चों के लिए इम्पॉर्टेंट होने वाली है और अपने सभी दो साथियों तक वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लीजिए कि आपको automobile maintenance service and repair में कितने चैप्टर पढ़ने हैं और उसके बाद पर चैप्टर में आपको कौन-कौन से topics पढ़ने हैं उस पर भी हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले एक छोटा सा ओवरव्यू ले लीजिए कि किस चैप्टर में हमको कौन से topics पढ़ने हैं। तो पहला आपका चैप्टर आता है इंजन रख रखाव एवं मरम्मत, जिसको आप इंग्लिश में इंजन मेंटेनेंस एंड रिपेयर के नाम से जानते हैं। देखिए, इस चैप्टर में आपको सबसे पहले पढ़ने को जो मिलेगा मेंटेनेंस के बारे में। आप जानेंगे कि मेंटेनेंस क्या होता है, इंजन में मेंटेनेंस किस प्रकार किया जाता है, इसके लाभ वगैरह क्या होते हैं, हर एक चीज़ आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट आपका चैप्टर आता है रिपेयरिंग प्रोसेस। अब रिपेयरिंग प्रोसेस में आप पढ़ेंगे कि जो आपके इंजन के सिलेंडर वगैरह होते हैं उनको किस प्रकार फिर से रिपेयर करके तैयार किया जाता है, उसके बारे में आप यानी कि पूरे ऑटोमोबाइल में आप रिपेयरिंग प्रोसेस के बारे में चैप्टर 2 में पढ़ने वाले हैं। तीसरे चैप्टर की बात करें जिसका नाम है रेडिएटर एवं स्नेहन प्रणालियों की मरम्मत एवं अनुरक्षण, जिसको आप इंग्लिश में repair and maintenance of radiator and lubrication system के नाम से जानते हैं। तो इस चैप्टर में आप पढ़ेंगे कि जो आपका रेडिएटर लगा होता है उसका रिपेयर और मेंटेनेंस कैसे किया जाता है, और भी कई सारे topics के बारे में इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और लुब्रिकेशन सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे कि लुब्रिकेशन सिस्टम क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं, कैसे किया जाता है इंजन में लुब्रिकेशन, हर एक चीज़ आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट चैप्टर की बात करते हैं तो आपका अगला चैप्टर आता है वैद्युत सिस्टम की मरम्मत एवं अनुरक्षण, जिसको आप इंग्लिश में electrical system repair and maintenance के नाम से जानते हैं। अब इस चैप्टर में आपको क्या-क्या पढ़ने को मिलेगा, सबसे पहले आप उसके बारे में जान लीजिए। तो इस चैप्टर में आप पूरे ऑटोमोबाइल के इलेक्ट्रिकल सिस्टम के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसमें आप पढ़ेंगे सेल्फ स्टार्टिंग के बारे में कि सेल्फ स्टार्टिंग क्या होता है, सेल्फ स्टार्टिंग में जो गड़बड़ी आ जाती है उसको कैसे दूर किया जाता है, बैटरी के बारे में पढ़ेंगे, डायनेमो के बारे में पढ़ेंगे, डायनेमो क्या होता है, आर्मेचर क्या होता है, डायनेमो में जो कार्बन ब्रश लगा होता है वो क्या होता है, स्टार्टिंग प्रणाली क्या होती है, यानी कि जितने भी आपके इलेक्ट्रिकल सिस्टम आते हैं आपके ऑटोमोबाइल में, सारा चीज़ आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। एंड आपका लास्ट चैप्टर आता है repair and maintenance of vehicle air conditioner, यानी कि जो आपके व्हीकल में एसी वगैरह लगे होते हैं उनका रिपेयर एंड मेंटेनेंस कैसे किया जाता है, हर एक चीज़ के बारे में आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो ये चैप्टर आपको automobile maintenance repair and repair में पढ़ने वाले हैं। टोटल आपको पाँच चैप्टर्स पढ़ने होते हैं। अब चलिए आपको ब्रीफ में बताते हैं कि चैप्टर फर्स्ट में आपको कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने को मिलेंगे। तो जैसा कि आपका चैप्टर फर्स्ट है, नाम से ही क्लियर है, इंजन मेंटेनेंस। तो सबसे पहले आप इंजन मेंटेनेंस के बारे में जानेंगे कि आखिर मेंटेनेंस क्या होता है, इसके लाभ वगैरह क्या होते हैं। देन आप मेंटेनेंस शेड्यूल के बारे में पढ़ेंगे कि जो मेंटेनेंस का शेड्यूल है वो कैसे किया जाता है, जिसमें आपके रूटीन मेंटेनेंस के बारे में पढ़ेंगे और प्रिवेंटिव मेंटेनेंस के बारे में पढ़ने वाले हैं। रूटीन मेंटेनेंस में आप पढ़ेंगे कि पेट्रोल इंजन के लिए रूटीन मेंटेनेंस क्या होता है, डीजल इंजन के लिए रूटीन मेंटेनेंस क्या होता है, क्लीनिंग एंड एडजस्टमेंट क्या होता है और प्रिवेंटिव मेंटेनेंस के बारे में भी आप पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें तो आप पढ़ेंगे trouble shooting for fault in engine, यानी कि जो आपके इंजन में ट्रबल शूटिंग हो शूटिंग आ जाती है उसके फॉल्ट वगैरह के बारे में पढ़ेंगे। ओवरहॉलिंग ऑफ इंजन के बारे में पढ़ेंगे कि जो इंजन में ओवरहॉलिंग कैसे हो जाती है, उसका निदान कैसे किया जाता है। Adjust, adjusting the engine timing के बारे में पढ़ेंगे और भी कई सारे टॉपिक्स हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। इन सभी चीज़ों के बारे में आपको चैप्टर फर्स्ट में पढ़ना होगा। जैसे आपका है वाल्व ग्राइंडिंग एंड लैपिंग क्या होती है, इंजन ट्यूनिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इंजन ट्यूनिंग में कुछ नहीं होता है। इंजन ट्यूनिंग में हम क्या करते हैं कि इंजन के सभी पार्ट को साफ़ किया जाता है, उसकी अच्छे से क्लीनिंग की जाती है और जो पार्ट ख़राब हो जाते हैं उनको फिर से लगाया जाता है। यही प्रोसेस आपका इंजन ट्यूनिंग कहलाता है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आप चैप्टर फर्स्ट में पढ़ने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट चैप्टर की बात करते हैं जिसमें आपका सेकंड चैप्टर आता है जिसका नाम है रिपेयरिंग एंड प्रोसेस। तो रिपेयरिंग प्रोसेस के अंतर्गत आप कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ेंगे, तो सबसे पहले आपको पढ़ना पड़ेगा सिलेंडर रीबोरिंग एंड रीस्लीविंग, यानी कि सिलेंडर में रीबोरिंग कैसे की जाती है और रीस्लीविंग कैसे की जाती है उसके बारे में आप इसमें पढ़ने वाले हैं। देन उसके बाद आप पढ़ेंगे removals of line and fitting के बारे में कि लाइन, लाइन वगैरह होती है उनको कैसे हटाया जा सकता है और फिटिंग वगैरह कैसे किए जाते हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में आप पढ़ने वाले हैं। इसमें आप पढ़ेंगे वाल्व के बारे में कि वाल्व क्या होता है, उसका रिपेयर कैसे किया जाता है और टाइप्स ऑफ वाल्व के बारे में भी आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, जिसमें आप वाल्व गेज के बारे में पढ़ेंगे कि वाल्व गेज क्या होता है, checking the connection rod for bending and connecting rod जो आपके अलाइनमेंट होते हैं उसके बारे में भी आप पढ़ने वाले हैं। यानी कि जो आपका बेंडिंग रॉड जो होती है उसका कनेक्टिंग रॉड के साथ कनेक्टिंग रॉड के साथ अलाइनमेंट वगैरह कैसे किया जाता है, हर एक चीज़ के बारे में इसमें पढ़ेंगे। जिसमें आप पढ़ेंगे फ्यूल इंजेक्शन पंप के बारे में, नोजल टेस्टिंग के बारे में कि नोजल टेस्टिंग वगैरह क्या होती है, क्लीनिंग एंड ग्राइंडिंग क्या होती है, ये सारी टॉपिक आप चैप्टर फर्स्ट में पढ़ने वाले हैं। तो ये चैप्टर सेकंड के आपको इतने टॉपिक हैं, इतने ही टॉपिक आपके सिलेबस में दिए गए हैं। नेक्स्ट की बात करते हैं तो नेक्स्ट आपका चैप्टर आता है repair and maintenance of radiator and lubrication system. तो इस चैप्टर में आप सबसे पहले पढ़ेंगे principle of lubrication of multi cylinder engine के बारे में कि जो आपका लुब्रिकेशन का प्रिंसिपल होता है, सिद्धांत क्या होता है, वो क्या होता है, इसमें आप मल्टी सिलेंडर इंजन के लुब्रिकेशन प्रिंसिपल के बारे में पढ़ने वाले हैं। टाइप्स ऑफ लुब्रिकेशन सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे कि जो अलग अलग प्रकार के लुब्रिकेशन सिस्टम के टाइप होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। देन उसके बाद आपको पढ़ने को मिलेगा types of lubrication pump and pump drive के बारे में कि टाइप्स ऑफ लुब्रिकेशन पंप कितने प्रकार के होते हैं और पंप ड्राइव कितने प्रकार के होते हैं, उसके बारे में आप इस चैप्टर में पढ़ेंगे। देन उसके बाद आप मेंटेनेंस ऑफ लुब्रिकेटिंग सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे कि जो आपका मेंटेनेंस होता है लुब्रिकेशन सिस्टम का वो क्या होता है, उसके बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा। फ्लशिंग एंड लुब्रिकेशन सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे कि फ्लशिंग और लुब्रिकेशन सिस्टम क्या होता है। Change of use lubrication oil के बारे में पढ़ेंगे। और भी कई सारे टॉपिक हैं जो आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। रेडिएटर के बारे में भी पढ़ेंगे कि रेडिएटर वगैरह क्या होते हैं। हर एक टॉपिक आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। इतने ही टॉपिक आपके सिलेबस में दिए गए हैं। नेक्स्ट चैप्टर की बात करते हैं तो आपका नेक्स्ट चैप्टर आता है electrical system repair and maintenance, जिसमें आप स्टार्ट ट्रबल के बारे में पढ़ेंगे कि जो आपका जो आपका स्टार्टर ट्रबल हो जाता है उसको कैसे दूर किया जाता है, सेल्फ स्टार्टिंग किस प्रकार होती है, उसमें दोष आ जाते हैं तो उसको कैसे दूर किया जाता है, हर एक चीज़ इसमें आप पढ़ने वाले हैं, जिसमें आप शूटिंग एंड सजेस्टिंग रेमेडीज़ के बारे में पढ़ेंगे, removal of starter from engine के बारे में पढ़ेंगे और भी कई सारे हैं जिसमें आप डायनामो के बारे में पढ़ेंगे, आर्मेचर के बारे में पढ़ेंगे, ब्रशेस जो आपके ब्रशेस होते हैं उसका रिप्लेसमेंट कैसे किया जाता है, इन सभी टॉपिक्स के बारे में जिसमें आप लुब्रिकेटिंग डायनामो के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। चेंजिंग ऑफ ब्रशेस के बारे में पढ़ेंगे कि जो आपके आर्मेचर में ब्रश वगैरह लगे होते हैं उनको कैसे चेंज किया जाता है, checking and tuning the electrical horn के बारे में पढ़ेंगे कि उस जो आपके इलेक्ट्रिकल हॉर्न होते हैं उसको कैसे चेक किया जाता है, उसकी हॉर्निंग वगैरह ट्यूनिंग वगैरह कैसे की जाती है, उसके बारे में आप चैप्टर फोर में पढ़ने वाले हैं। पांचवा आपका जो चैप्टर आता है जो कि लास्ट चैप्टर आपका है सब चैप्टर इसमें का, तो इसमें आप पढ़ेंगे testing the charging of air conditioning के बारे में कि आपका जो है एयर कंडीशनिंग की टेस्टिंग वगैरह कैसे की जाती है, कैसे किस प्रकार चल रहा है या नहीं चल रहा है। केयर एंड मेंटेनेंस के बारे में पढ़ेंगे कि जो आपका एसी है, एयर कंडीशनिंग है, उसका जो आपका केयर कैसे किया जाता है, उसका अनुरक्षण यानी कि मेंटेनेंस कैसे किया जाता है, और भी जो उसमें सारे कई सारे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट लगे होते हैं उसके बारे में भी आप पढ़ेंगे। नॉइज़ लेवल सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे कि कितना नॉइज़ वगैरह हो सक हो सकता है, नॉइज़ का लेवल क्या होना चाहिए उसके बारे में आप पढ़ेंगे। ठीक है, फ्रेश एयर अलाउंस के बारे में पढ़ेंगे, प्राइमरी एंड सेकेंडरी सर्किट क्या होते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है। और हीट एक्सचेंजर क्या होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, जो हीट एक्सचेंज करता है उसके बारे में। कूलिंग एंड डिह्यूमिडिफाइंग के ऑयल के बारे में पढ़ेंगे। Care and servicing air control unit के बारे में पढ़ेंगे। टेम्परेचर कंट्रोल यूनिट क्या होती है, मैग्नेट क्लच क्या होते हैं, और भी कई सारे टॉपिक्स हैं, जैसे आपका इवेपोरेटर क्या होता है, एक्सपेंशन वाल क्या होती है, फिल्टर वगैरह क्या होते हैं, checking of harness of air conditioning के बारे में भी पढ़ेंगे। तो ये टॉपिक आपके सिलेबस में दिए गए हैं, इतने ही टॉपिक आपको पढ़ने हैं। पर चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, हर एक चीज़ मैंने आपके सामने डिस्कस कर दी है। अब इस चैप इस सब्जेक्ट को आपको तैयार कैसे करना चाहिए, देखिए सबसे पहले क्या करिए कि जो टॉपिक आपके सिलेबस में दिए गए हैं सबसे पहले उनको पढ़िए, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसको पढ़िए। तो इसमें आप कैसे जानेंगे कि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, तो इसकी मैंने आपके लिए पर्टिकुलर वीडियो बना रखी है। इसके पहले जो सेमेस्टर एग्ज़ाम हुआ था उसके लिए अब सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक बता रखे हैं। आप कम समय में बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो वहाँ से जाकर उन टॉपिक्स को देख लीजिए, टिक कर लीजिए अपनी बुक या कोई भी नोट्स में, आप उसके अकॉर्डिंग पढ़िए, आप बहुत कम समय में बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। बाकी आपको और भी सब्जेक्ट कैसे पढ़ने हैं, जैसे अभी यहाँ पर आपकी इस सब्जेक्ट की भी क्लास चलने वाली है। ऑलरेडी CNC Machine की मैंने आपकी कंप्लीट सिलेबस की वीडियो अपलोड कर दी है, जिसको चौंतीस से पैंतीस हज़ार बच्चे देख चुके हैं। तो वहां से जाकर आप CNC Machine की तैयारी कर सकते हैं। और भी जितने आपके सब्जेक्ट हैं उसकी भी आपके लिए प्रॉपर क्लास यहां पर चलने वाली है। तो फटाफट जुड़ जाइए और अपने सभी साथियों तक वीडियो को शेयर कर दीजिए और वे भी आएँ और अपने सेमेस्टर एग्ज़ाम की तैयारी आसानी से और बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पर कर सकें। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर आप पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करिएगा और अपने सभी साथियों तक शेयर ज़रूर करिएगा। फिलहाल मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जल्द ही आपकी सब्जेक्ट की क्लास भी यहाँ पर स्टार्ट होने वाली है। अपने सभी दोस्तों को सूचित ज़रूर कर दें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thanks for watching.